नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कर्नाटक में लगेगा लॉकडाउन। देश में कोरोना ने पलटवार कर दिया है। बता दें कई राज्यों में कोरोना की दूसरी लहर शुरू हो चुकी है, जिसके कारण रोजाना नए मामले में अचानक तेजी देखी जा रहा है। पिछले दस दिनों से देश में कोरोना के नए मामले साठ हजार से अधिक आ रहे हैं। बता दें कर्नाटक सरकार ने कोरोना के मामलों में अचानक आई तेजी के कारण पूरे राज्य में आज से अगले पंद्रह दिनों तक सख्ती बढ़ाने का फैसला लिया है। सरकार की ओर से जारी निर्देश के अनुसार अगले पंद्रह दिनों तक राज्य में विरोध प्रदर्शन और रैली की अनुमति नहीं होगी। मौसम विभाग के द्वारा जारी पूर्वानुमान में बताया गया है कि राजधानी रांची समेत आसपास के इलाके में आंशिक रूप से बादल छाए रह सकते हैं। इसके साथ ही पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गढ़वा, धनबाद और देवघर में आज सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ने की संभावना है। बता दें यहाँ के अधिकतम तापमान उनचालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुँचने की संभावना है। सरहुल शोभा यात्रा पर सरकार की रोक से आदिवासी समाज नाराज। केंद्रीय सरना समिति एवं अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की बैठक सिंदुआ टोली मोराबादी में हुई। बता दें बैठक में सरहुल के बारे में चर्चा की गई। केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष फूलचंद तिर्की ने कहा कि प्रकृति पूजा आदिवासी फगुआ में पहान पुजार की अगुवाई में फगुआ टांड में सेमर पेड़ के डाली काटकर भेलवा फारी कर खेर घास पुआल आदि डालकर आग लगाया जाता है। वहीं दूसरे दिन आदिवासी समाज जंगल में शिकार खेलने जाते हैं एवं रंगा माटी लाया जाता है। आदिवासी समाज में गंदे पानी और केमिकल रंग से खेलने पर मिलता है दंड। आदिवासी समाज होली को बाहा के नाम से मनाते हैं। बता दें इस समाज में केमिकल रंग और गंदे पानी से होली खेलने की मनाही है। अगर रंग खेलना है तो सिर्फ पलाश के फूलों से तैयार प्राकृतिक रंग। बता दें बाहा के माध्यम से आदिवासी समाज प्राकृतिक सौंदर्य को बचाने का भी संदेश देते हैं। आदिवासी इलाकों में बाहा की तैयारी जोर शोर से चल रही है। हर गांव में अलग अलग दिन होली खेली जाती है। हरिद्वार पहुंचे रघुवर दास ने गंगा में लगाई डुबकी। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने पतंजलि योगपीठ के बाबा रामदेव से हरिद्वार में सोमवार को मुलाकात की। इस दौरान दोनों के बीच कई मसलों पर बातचीत हुई। बता दें रघुवर दास कुंभ मेला 2021 में शामिल होने हरिद्वार पहुंचे हैं। उन्होंने मां गंगा में पावन डुबकी लगाई। रघुवर दास ने ट्विटर पर अपने संदेश में लिखा, हरिद्वार में योग श्री बाबा रामदेव जी से मुलाकात हुई। उनसे विभिन्न विषयों पर विस्तार से चर्चा हुई। रामनवमी जुलूस पर रोक से माहौल गर्म, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे निशिकांत दुबे। झारखंड सरकार ने तेजी से बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण पर नियंत्रण पाने को लेकर नई गाइडलाइन जारी की है। इस साल रामनवमी जुलूस पर रोक लगाई है। बता दें बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में ले जाने की बात कही है। गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे ने झारखंड सरकार के इस फैसले से असहमति जताते हुए कहा है कि सारे विरोध के बावजूद जब बाबा धाम देवघर का मंदिर मैंने सुप्रीम कोर्ट से आदेश लेकर खुलवा दिया तो रामनवमी का पूरे झारखंड में जुलूस निकालने के लिए भी मैं सुप्रीम कोर्ट तक जाऊंगा। धनबाद के स्टील गेट सब्जी में भीषण आग, तीस दुकानें जलकर राख। धनबाद के स्टील गेट सब्जी मंडी में सोमवार की शाम अचानक आग लग गई। बता दें, देखते ही देखते आग ने भीषण रूप ले लिया और पूरे मार्केट को अपनी चपेट में ले लिया। आग लगी में तीस दुकानें जलकर राख हो गई। मौके पर पहुंची दमकल की पांच गाड़ी दो घंटे से आग बुझाने में जुटी। बता दें, आग लगी का कारण मार्केट में गैस सिलेंडर फटने को बताया जा रहा है। कोरोना वैक्सीन लगने के बाद झामुमो नेता की तीन दिन बाद मौत। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा प्रखंड के गोटाम्बा में झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता व पूर्व मुखिया गंगाराम की मौत हो गई। बता दें, पैंसठ वर्षीय गंगाराम ने 26 मार्च को कोइडा के पंचायत भवन में आयोजित टीकाकरण शिविर में कोविड नाइन्टीन टीका लगवाया था। उनके परिवारजनों ने बताया कि उसी रात उनकी तबीयत बिगड़ गई और हाथ पैर खींचने लगा। रविवार को उनकी मौत हो गई। बता दें, वे मधुमेह से ग्रसित थे और कुछ दिन पहले ही हार्निया का ऑपरेशन भी हुआ था। नितिन गडकरी तीन अप्रैल को करेंगे 2000 करोड़ के 25 एनएच प्रोजेक्ट का उद्घाटन। राष्ट्रीय उच्च पथ की दो दर्जन परियोजनाओं का शिलान्यास तीन अप्रैल को होगा। बता दें, ऑनलाइन शिलान्यास कार्यक्रम को लेकर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने आदिवासी मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा को भी आमंत्रित किया है। इसको लेकर गडकरी ने अर्जुन मुंडा को चिट्ठी भी लिखी है। चिट्ठी के साथ गडकरी ने तमाम योजनाओं के बारे में जानकारी भी दी है। अर्जुन मुंडा को आमंत्रित करते हुए उन्होंने बताया है कि झारखंड की इन योजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास को लेकर तीन अप्रैल को ग्यारह बजे सभी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुट जाएंगे और फिर योजनाओं का शिलान्यास होगा। झारखंड में 155 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से बासठ, पूर्वी सिंहभूम पचास, धनबाद आठ, बोकारो पाँच, पश्चिमी सिंहभूम दो, रामगढ़ एक, हजारीबाग दो, देवघर एक, कोडरमा एक, गोड्डा चार, सिमडेगा छः, साहेबगंज नौ, दुमका दो, जामताड़ा एक, पाकुड़ से एक मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार एक सौ दस है, वहीं एक्टिव केस की संख्या एक हज़ार नौ सौ उनहत्तर है। भारत में छप्पन हज़ार एक सौ उन्नीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख बासठ हज़ार एक सौ सैंतालीस है। वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या पाँच लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ ग्यारह है।